तो वेलकम बैक अगें तो अबर चैनल, आर यू रेड़ी फॉर दे टूड़ेज गेम प्ले? चलने के बाद में और हमें यहाँ पर एक अजीब सी चीज दिखाई दे रही है, तो यार पहले तो मैंने इस गेम के अंदर नहीं देखा कि इतने बड़े बड़े इंसान भी हैं इस गेम के अंदर, वैल दो मैंने इसके अंदर देखा था, एक राक्षस था और उस राक्षस क जो कि हमने पीटा भी था तो यार बहुत ज़्यादा डिफ्रेंट था पर यहां पर इतने बड़े-बड़े इंसान भी है यह चीज भी मुझे अभी ही पता लगी तो यार आप सब देख रहे होंगे कि हम पिछले वाली जो कासल के अंदर गए थे तो यार उसके अंदर बहु यहां तक लेकर आई थी तो यार बर्ड रेस्ट इन पीस वेरी सेट उसे पर यार हमें एक चीज से उद्दास जादा नहीं होना चाहिए और हमें देखना चाहिए कि अब हमें क्या करना है तो भाई इतना बड़ा हाथ है इसके हाथ में तीर चले गया है इस तीर की मज़द से हम इसे साइड में कर देते हैं इसके हाथ को नहीं तो हम दोनों इसके हाथ को पकड़ को उठाने की सूचें तो भाई ऐसा बिलकुल भी नहीं हो सकता है तो गाइस चलो आगे चलके देखते हैं अब हमें और क्या चीज दिखाई देती है भाई देखो कितना बड़ा खंजर है इनके लिए तो फरी चटान है यह भाई क्या सीन है और यह नदी के अंदर इतना खून बह रहा है कि आज रहर है खून की नदी बह रही है मैंने सुना था बस डैलोग के अंदर की खून की नदियां बह जाना ऐसे कोई वहार वहर होती है तो लिए यहां पर तो यहां पर यह कौन है इस जीब के वारे मैं तो यार पता ही नहीं चल पा रहा तो चलो आगे बढ़कर देखते हैं पहले तो नीचे हाथ दे दिया है तो इसके उपर चड़के इस तैनी को नीचे जुखा दूँगा उस पे लटक के ऐसे साड साड में हो जाओंगा और जससे की मेरा भाई उस साड में चड़कर फिर वापस से उस तैनी को पकड़कर उस साड में आ सकता है तो यार यह काफी अच्छा तरीक है क्योंकि अकेला कोई हमें से कोई इतना उच यहां पर तो यहां पर तो अभी यह इसको जल दी से पकड़के अब हम दौनों यह उस तरफ चलते हैं क्योंकि अब तो हमें यहां पर और देर टहनी जुखानी की कोई जरूरत नहीं है आज आगे चलकर देखते हैं आज आगे क्या सीन होने वाला है यह पेड़ की टहनी यार पर थोड़ी सी अलग थी क्योंकि आज देखो उपर से कटा वहां पर सपाट सीधी सीधी लंबी टहनी आ रही है ऐसे पेड़ बहुती कम देखने को मिलते हैं और इसके आगे कैसे यार यह तो सामने एक इनसान लेटा हुआ अब इसके आगे कैसा जाया जाये कुछ समझ नहीं आ रहा यहां पर थोड़ा सा ब्लैंक हो गया दमाग में चलो इस पर चड़के देखते हैं वहां पर कुछ हमें कंडे को मिले शायद अच्छा अच्छा समझ आ गया इस पर हमें जंप क में गया जंप करना एक एक साथ मैंने भी लोगर वह तो उसका तो बस उल बाड़ी थी जास तो यह में असली जान तो dares me को इस्तेमाल करते हैं तो बस यह खंजरी खंजर इस्तेमाल कर रहे था तलवार तो किसी एक के भी हाथ में रिखाई दिया अच्छा अच्छा समझ आया इस कुलाडी से में उस वाले पहाड़ पर पहले जाना होगा तो उसके लिए मैं पहले इस पर चड़ना पड़ेगा जल् चड़ो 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 जल्दी सवारी सवारी जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे वहां पर क्या पैटर्न टैप का सा बन रहा है यह कुछ समझ नहीं आ रहा चलो आपको दिखाई दिया कि नहीं तो पहले हम इसको पार कर लेते हैं बाद में आर वहां पर देखते के इसको सैड करने से पिछली बार हमने करा था तो इसके हाथ में खुलाड़ी कितनी बड़ी है यार बहुत ज्यादा मुश्किल हो रही है मेरे को यार धका देने में प्लीज चोड़ लगा के है यह गया अभे तेरी असे पावी काट डाला इसका तो भाई साब पावी काट डाला इसका खतरनाग तरीके से यार बिल्कुल कर कोई बात नियार वह बॉड़ी थी बस लाश था अच्छा हुआ असली इंसान को पाव नहीं काटा इसमें वह दो गिद्द खा रहे हैं आ रहे हैं आप सब देख रहे होंगे इनको चड़िया के खाए जा रहे हैं जो वैस यार बहुत ज्यादा मज़े आ रहे होंगे जैसे कि आप इन बर्ट को देख रहे हैं यह जो कार्णी वरस वर्ड हैं आर कितनी ज्यादा ही भाई जा रहे हैं इनको तो यार कोई बात नहीं सही है कुछ खाना तो मिलना चाहिए तो यार बस यह चीज को हम क्रॉस कर लेते है तो यार आज के एपिसोड में देखते हैं क्या नया चीज हमें देखने को मिलेगी जैसे हर बार एक एपिसोड के अंदर कुछ ना कुछ इमोशनल चीज और नहीं चीज़ जरूर देखने को मिलती है तो definitely आज के भी एपिसोड में यार जैने कि आज की गेम पले के अंदर बढ़ा सुन्सक्राइब निया मिलेगा तो यहां पर तीर चलाने वाली मशीन के पास में आ गये और कितनी बड़ी मशीन है इतना बड़ा तीर कमान पीछे जोड-जोड से लॉक हो गया आप यहां पर यह तीर हमारा लॉक हो गया इसको इससे इससे रिलाना होगा हिला के देखता हूं पहले तो मैं यह उठा जा अरे नहीं उठा यह चलो बड़े भीया उठा जेंगे और हम पट्ट से हैड शॉट क्या ख़दरना मतलब काम कर दिया इसने तो यह की बार में यार पूरा इंसान ही अटा दिया हाथ की क्या ब चलो चलते हैं अब उस तरफ जाना होगा मैं सामनी की तरफ में इसके पड़ जंप करके बास पहुंच गए बास पहुंच गया दस पहुंच गया यहां पर जंप कर ली हमने अब देखते हैं आर आगे क्या मिलता है आगे क्या चीज़ देखने को हाँ मैं इसी चीज़ के बारे मैं बात कर रहा था अगर यह ऐसा टैप को सैंबल बन रहा है तो पक्का यार कुछ ना कुछ तो इसके अंदर डिफ्रेंट होगा ही तो यार बड़ा ही खतरना टाइप का सैंबल सा दिखाई दे रहा हिए और यहां पर बहुत सारी इसान भी दखाई दे रहे हैं कुछ प्रैक्टस्टी कर रहे हैं यार यह कहीं राक्षस तो नहीं है या फिर इंसान ही एकुछ समझ नहीं आ रहा है इतनी दूर से देखने में कुछ कैमरा को पास में दिखा देगा यह कंप्यूटर हम हमें आप यहां पर पक्का ट्रेनिंग चल रही यार यह तो यार पूरे खून के अंदर लाल लाल हो गए है इसा अब इनके उपर लाल लाल रंग इतना खतरनाक चड़ गया एगी कुछ पोछ भी मत तो यार यहां पर यह क् बनाने के लिए चीज है का वे खाली एक काई को बजा रेला है मैं आख आके देखोंगा आजाएगा खाना अब नहीं आया क्या चलो आगे वड़ते हैं यार ऑग खाई खाना वाणा नेंखिला हरी गेम के अंदर इस्टी बात नहीं है इनको खाना वाणा का इंतजाम करना यार इतने मेंन करेकटर आ रहे हैं और चल रहां है बाई साब यहां पो यह यहां पर इससी को बंडी बना के रखा यहАं और यहां पर एक टीर है वर यह मिश्च जोगी इतने सारी स्टूदेट को अर्वा रहा है पता नहीं किस चीज की प्रैक्ट्स है इस आ यहग्रने के ऐसे संबज़ें की यह क्या बात कर लेशा कि यहां पर बीद मज़ए lot कर इस एंदि चीज को नहीं चारा नहीं कोुश्ट कर लेते हैं यहां बिल्कुल आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर इस गेम के अंदर तो यार चलते हैं इस पहले लड़गी को बचा लेते हैं फिर कुछ काम करते हैं यहां से तो नहीं जा सकती तो दूसरी सेट से देख लेते हैं वहां यहां पर रस्ता है पूरा प्रॉपर वैसे आपको आप पता हूं इतने सारी लोगों के सामने अब ये कैसे डिफीट करेंगे उन्हें ये देखने लाइक होगा और याज ये फाइट है ना बड़ी भेंकर होगी यार मेरे को ऐसा लग रहा पता नहीं क्यों यार हवा रही है कितनी ठंडी ठंडी इनको यार ठंड भी लग रही ह देखना यार अब मैं सब कोई की बार महला डालूगा ये क्या हो गया कुछ समझे नहीं आ यार ये तो यार वापस से यार इस बार मेरे बड़े भाईया जाएंगे तो भाईया जाओ भाईया को डर लग गया तो यार चलो अरे अरे जुकर को यहां पर कुछ करना है इसी चीज को दिखा रहा था कि आपको ऐसा शेप बना के जाना होगा तो चलो यार हम चलते हैं लग रहा यह इनी देवता की पूझा करते हैं जो यह सामने दिखाए दे रहे हैं तो यार दिखते हैं आगे कि यार यह हमें पूझेंगे की निए अगर हम ऐसे बनके फूजो आ गए हैं तुम्हारे भगवान आ गए हैं पूजो हमें भाई पूज लो तो मारा कैसे रहे तुमने तो यार इस बार मैंने नीचे वाले जो इनसान था जो बड़ा भाई है इसका इस पर भी लाल कलर चड़वा दिया है क्या पताए इसी वजह से इसने हमें मार डाल लाल कलर ना हो फूजो पूजो आ गए तुम्हारे भगवान तो भाई इनका भगवान मन क्यार मेरे को है ना बहुत ज्यादा अंदर से खुशी हो रही है आस तो मैं भगवान बन गया है इसके अंदर लगा नहीं था यार इतनी उश्यारी से हम काम लेंगे इसके लिए में ही तो कुछ समझनी आया है कि हम भगवान नहीं हैं जब तक की अपना कॉमबो भगवान वाला जो इनके वह पूरा का पूरा छोड़ दीया जब भी जाके इनको समझनी आया पता नी क्या दिमाग है इनका तो यार अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज चै चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो यार मैं आपको ये सारी चीज़े याद दिला रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करना है most important क्योंकि यार इसका अगला पाट जो आएगा उसको आप जब ही देख पाओगे जब आप चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में जो बैल आकन वाला नोटिफिकेशन बैल है उसको आप दवाद होगे तो यार उससे आपकी तरफ में नोटिफिकेशन आ जाएगा फोन पर तो यार इसी वज़े से चैनल को सब्सक्राइब करना important है और यार बाकी का तो ऐसा है कि love you to all, see you in the next video